24 तारीख और हम लोग आज डिस्कस करेंगे 24 दिसंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर। तो इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखिए। स्वागत है आपका Exam Manthan में। अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे मिलते हैं आपको डेली Current Affairs MCQ, साथ ही यहाँ पे मिसलेनियस टॉपिक्स के डिस्कशन मिलते हैं, जैसे कि हमारा फार्म बिल्स हो गया, अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स हो गया, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया। इस तरह के हमारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स टॉपिक्स पे डिस्कशन आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो आपके जितने सारे भी डाउट्स हैं वो आप फार्म बिल को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेली MCQ मंथन। दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड है Early Health Warning System से। यह भी न्यूज में काफी बना हुआ है। आपको बताना है कौन सी मिनिस्ट्री इसको विकसित कर रही है। तो सही आंसर है इसका, ये हमारा विकसित किया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के द्वारा, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा ये हमारा विकसित किया जा रहा है। ये जो हमारा Early Health Warning System है, इसका देख के साफ लग रहा है कि हम लोग जो है वार्निंग सिस्टम बनाना चाह रहे हैं हेल्थ के लिए। तो क्यों बनाना चाह रहे हैं? क्योंकि कई सारे जो है, जो वो हमारे जो बीमारियां होती हैं वो हमारे क्लाइमेट पे डिपेंड करती हैं। जैसे हो कि हो गया हमारा मलेरिया हो गया, डायरिया हो गया, इनके लिए जो है खास टेम्परेचर और साथ में हमारा पर्टिकुलर जो अमाउंट ऑफ रेनफॉल और मॉइस्चर की जरूरत पड़ती है, तब जिसमें कि हमारे बैक्टीरिया वायरस या उसमें ग्रो करते हैं। इसी को देखते हुए गवर्नमेंट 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 ने ये इनिशिएटिव लिया है, जिसके तहत हम लोग ये Early Health Warning System develop कर रहे हैं। ये हमारा बनाया जाएगा आईएमडी के द्वारा, साथ में और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा, दोनों मिलकर के इस पे काम कर रही हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रिलेटेड है, आपको बताना है कि कौन सी Mini Kaziranga एक नाम से एक जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी काफी फेमस है, वो कहाँ पे मौजूद है या उसका नाम क्या है। सबसे तो इसका सही आंसर है ये हमारा मौजूद है असम में और ये इसका इसका नाम है हमारा पोबित्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी काफी फेमस है क्योंकि यहाँ पे अगर आप मैप पे देख, देखेंगे तो ये हमारे असम में है। ये फेमस किस लिए है? तो फेमस इसलिए है क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ राइनोसेरस है पूरे वर्ल्ड में, और यहाँ पे जो राइनोस का जो पॉपुलेशन है वो वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट है आफ्टर जो है काजीरंगा। तो ये ऑलरेडी काफी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए। ये हमारा कब बना था? ये हमारा बना था 1987 में, इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था। ये हमारा पड़ता है, अगर आप मैप पे देखेंगे तो यहाँ से जो ब्रह्मपुत्र नदी आती है तो उसके ब्रह्मपुत्र के फ्लड प्लेन पे ये हमारा लोकेटेड है। तो अभी ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि यहाँ पे जो कैटल्स जो हैं कई सारे जो है घास को खा जा रही हैं, तो इसी कारण से यहाँ पे जो है हमारे खाने पीने का कमी हो जा रहा है इनके राइनोसोरस के लिए। तो अभी इसलिए न्यूज़ में बना हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रिलेटेड है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ये जो अभी आपने हाल ही में देखा होगा Firefly Bird Diverters, Jugnu bird diverters, ये जो है अभी कौन सी प्रजाति को बचाने के लिए ये हमारा चालू किया गया है।
तो सही आंसर है इसका great Indian bustard. Great Indian bustard को जो है बचाने के लिए ये हमारा इनिशिएटिव लिया गया है। तो इसमें हम लोग करते क्या है, इसमें जैसे आप लोग अगर तार पे देखेंगे यहाँ पे फ्लैप्स लगा दिए गए हैं, फ्लैप्स लगा दिए गए हैं, आप देखेंगे तो इसका फ़ायदा क्या होगा, इसका फ़ायदा ये होगा कि जैसे कि हमारे ये हो गया ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स, ये हमारे जो है काफ़ी एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, इनकी पॉपुलेशन मात्र अभी जो है पूरे डेढ़ सौ बची है बस। तो बिजली के तारों के कारण इनकी इनकी मौत हो जाती है, उसको रोकने के लिए ही ये हम लोग जो फ्लैप्स लगाए गए हैं और फायर फायर जो फ्लैप्स हमारे दिखेंगे फायरफ्लाई जैसे, इसलिए इसका नाम रखा गया है फायरफ्लाइज। ये फायरफ्लाइज को जो देख करके करीब 50 मीटर दूर से ही हमारे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड देख लेंगे और वो वहां से उससे बचने के लिए दूर से भाग जाएंगे। तो उसका फायदा ये होगा कि बिजली के तार के नीचे नहीं आएंगे और इनकी करंट से मौत नहीं होगी। तो इसी इनके पॉपुलेशन को बचाने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है, काफ़ी बढ़िया काम है और ये हमारा लिया गया है ministry of environment forest and climate change के द्वारा और साथ में हमारा वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के द्वारा लिया गया है। तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बात का भी ध्यान में रखेंगे। ये हमारे बस्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी और साथ में हमारा जो हो गया Firefly Bird Diverters, दोनों को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो रिलेटेड है, आपको बताना है इनके ऑथर कौन है, खेता कुटुकुम और द्रौतिम सुयो दोगावली। तो सही आंसर है इसका Abdul Rahim Khan खाना। ये काफ़ी फेमस है, अगर आपको हिस्ट्री आपके बारे में थोड़ी भी जानकारी है तो बिल्कुल आपको पता होगा इनके बारे में। तो ये कौन थे? ये हमारे अकबर के जो नौ रत्न थे, नौ रत्न में से एक हमारे ये भी थे Abdul Rahim Khan खाना। इन्होंने जो है इनका अगर फेमसली जो उनको बोला जाता था, ये इनको रहीम के नाम से काफ़ी लोग जानते हैं। तो अभी ये न्यूज़ में क्यों आया? न्यूज़ में अभी इसलिए आया कि इनकी जो टॉम्ब है वो टॉम्ब कहाँ पे लोकेटेड है? इनकी टॉम्ब हुमायूं टॉम्ब के पास लोकेटेड है। तो इसको जो है पब्लिक के लिए ओपन किया गया है छः साल के काम के बाद, इसलिए अभी न्यूज़ में न्यूज़ में भी ये आया था। इनकी जो बुक है ये आप दोनों का नाम ध्यान में रखेंगे क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा रिलेटेड है, ये हमारा रिलेटेड है Jallikattu से। Jallikattu जो है आपको बताना है कि कौन से स्टेट में प्रैक्टिस की जाती है। तो सही आंसर है इसका, ये हमारी प्रैक्टिस की जाती है तमिलनाडु के अंदर। तो अभी ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में अभी इसलिए आया क्योंकि अभी जो है इसको जो परफॉर्म करने के Jallikattu जो फेस्टिवल को जो ये लोग परफॉर्म करते हैं उसके लिए ग्रीन सिग्नल मिल गया है, तो इसलिए न्यूज़ में था। इसमें होता क्या है, इसमें जैसे कि आप बुल बुल के जो ये आप हम्प हो गए, इसको इसी के थ्रू ना आदमी लोग उसको बुल को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। तो ये फेमस, ये जो फेमस फेस्टिवल है काफ़ी इस पर भी ए, ए, हमारे एनिमल राइट एक्टिविस्ट हैं इसके लिए काफ़ी परेशान रहते हैं जानवरों के लिए। तो ये काफ़ी न्यूज़ में बना रहता है ये फेस्टिवल है, इसलिए आपको ध्यान में रखना है। जो Jallikattu कहाँ पे होता है, ये हमारा होता है तमिलनाडु के अंदर। और ये जो कब मनाया जाता है, ये हमारा पोंगल के समय मनाया जाता है। पोंगल का थर्ड डे हमारा पड़ता है मट्टू मट्टू पोंगल पड़ता है, उसी दिन हम लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं। ये Jallikattu हमारा वर्ड जो बना कैसे, ये हमारा बना है कल्ली मतलब कॉइन्स और कट्टू मतलब टाई। कॉइन को जो हम लोग ये जो बैल के सिंग पे बांध देते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा है Jallikattu. और मट्टू का मतलब होता है बुल।
तो आपको ध्यान में रखना है Jallikattu कहाँ का फेस्टिवल है, ये हमारा तमिलनाडु का फेस्टिवल है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। और इसमें जो आपको ध्यान में रखना है कि इसमें काउस की जगह हम लोग बुल्स को प्रेसिडेंट, बुल्स को हम लोग प्रेफर करते हैं, क्योंकि बुल्स का इस्तेमाल होता है हमारे खेतों में इस्तेमाल होता है और हमारे सामान ढोने में भी इस्तेमाल होता है, इसलिए इसको ध्यान में रखना है कि बुल्स को यहाँ पे हम लोग प्रेफरेंस देते हैं। National Farmers Day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो सही आंसर है तेईस दिसंबर को ये हमारा सेलिब्रेट किया जाता है। तो अभी ये न्यूज़ में फार्मर्स का जो प्रोटेस्ट चल रहा है, इसलिए आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि ये फार्मर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। ये हमारा सेलिब्रेट किया जाता है तेईस दिसंबर को। एक और फेस्टिवल आपको, एक और जो है डे आपको ध्यान में रखना है, वो है नेशनल माउंटेन डे। वो आपको ध्यान रखना है माउंटेन डे। माउंटेन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये हमारा सेलिब्रेट किया जाता है ग्यारह दिसंबर को। तो हम लोग क्यों ध्यान में रखें? क्योंकि हमारा जो माउंट एवरेस्ट था, माउंट एवरेस्ट की जो हाइट जो है इस बार हमारी चेंज कर दी गई है, तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है माउंटेन डे कब सेलिब्रेट करते हैं। ये हम लोग सेलिब्रेट करते हैं ग्यारह दिसंबर को। अब हम लोग जो फार्मर्स जो है National Farmers Day या किसान दिवस, इसको ध्यान में रखना है बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि अभी फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा है पूरे आप जोरों शोर से। तो हम लोग सेलिब्रेट क्यों करते हैं? ये हम लोग सेलिब्रेट करते हैं हमारे जो फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर थे चौधरी चरण सिंह के बर्थडे को सेलिब्रेट करते हैं के लिए हम लोग ये National Farmers Day बनाते हैं। ये हमारे फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर थे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर बने थे 1979 से 80 के बीच में, और इन्होंने काफ़ी बढ़िया काम किया था हमारे फार्मर्स के लिए और फार्मर सेक्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा काम किया था, एग्रीकल्चर के लिए भी। इसलिए हम लोग इनकी इन्हीं के नाम पे तेईस तारीख को ही हम लोग फार्मर्स डे या फिर किसान दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। तो बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी एग्जाम के लिए। अभी जो DigiBoxx के नाम से कुछ लॉन्च किया गया है, आपको बताना है which organisation ministry और institution has launched India's first digital asset management and storage platform. Bharat का पहला डिजिटल संपत्ति प्रबंधन और भंडारण मंच लॉन्च किया गया है DigiBoxx. तो आपको बताना है किसने लॉन्च किया है। तो सही आंसर है नीति आयोग। नीति आयोग द्वारा ये DigiBoxx लॉन्च किया गया है। तो इसमें जो फायदा क्या होगा, पहली बात तो ये हमारा इंडिजिनस है, मतलब कि लोकली डेवलप किया गया है, तो ये हमारा लोकल हो गया। जो हमारी डेटा स्टोरेज होगी वो हमारे लोकल होगी, तो इसमें क्या होगा, डेटा सिक्योरिटी का भी इसमें हम लोग ध्यान में रखेंगे। और इससे हमारा क्या होगा, आत्मनिर्भर भारत को भी प्रमोशन मिलेगा। तो आपको ध्यान में रखना है, ये हमारा मेड इन इंडिया है, पूरा डिजिटल एसेट मैनेजमेंट और स्टोरेज प्लेटफॉर्म है। जैसे कि हम लोग गूगल ड्राइव पर लोग स्टोर करते हैं, तो उसी तरह से हम लोग डेटा इस पर स्टोर कर सकते हैं। ये फ्री नहीं है, इसमें कुछ जीबी तक फ्री है, उसके बाद आपको पैसे पेमेंट करने पड़ेंगे। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। DigiBoxx किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो हमारा लॉन्च किया गया है हमारा नीति आयोग के द्वारा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेदर पार्क स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा, कौन बनेगा? तो सही आंसर है इसका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है हमारा, ये यहाँ पे जो है फर्स्ट, इंडिया का फर्स्ट लेदर पार्क एस्टैब्लिश किया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में कहाँ पे एस्टैब्लिश किया जाएगा? उत्तर प्रदेश के हमारे कानपुर में एस्टैब्लिश किया जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, कानपुर के अंदर ही जो हमारा कानपुर ऑलरेडी जो है लेदर वर्क्स के लिए काफ़ी फेमस है। ये काफ़ी टाइम से यहाँ पे जो लेदर्स का जो चमड़े की जो जूते चप्पल हो गए, यहाँ पे काफ़ी काम होते आ रहा है। तो यहीं पे हमारा इंडिया का फर्स्ट जो लेदर पार्क एस्टैब्लिश किया जा रहा है।
आगे बढ़ते हैं। जो एएमयू जो है Aligarh Muslim University, ये जो कब एस्टेब्लिश किया गया था? तो सही आंसर है इसका 1920 में एस्टेब्लिश किया गया था एएमयू को। तो किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था? ये हमारा एस्टेब्लिश किया गया था एएमयू जो एस्टेब्लिश किया गया था हमारा, पहली बात तो एएमयू को जो है कन्वर्ट किया गया था। ये हमारा जो एक जो कॉलेज था, ये कॉलेज हमारा बना था सैयद अहमद खान के द्वारा, एक कॉलेज बना था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ये हमारा अलीगढ़ में बनाया था 1877 में। ये रहे हमारा सैयद अहमद खान, ये हमारे सोशल रिफॉर्मर थे, काफ़ी काफ़ी फेमस सोशल रिफॉर्मर हैं, इन्होंने ये कॉलेज को एस्टेब्लिश किया। इसी को कन्वर्ट करके एएमयू में बना दिया गया था 1920 में। तो हम लोग अभी ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहाँ की सौवीं वर्षगांठ पे यहाँ पे यहाँ पे हम लोग के भाषण दिया था, ऑनलाइन उन्होंने इसको सेलिब्रेट करने के लिए भाषण दिया था। तो आपको ध्यान में रखना है एएमयू कब एस्टेब्लिश हुआ था? ये हमारा एस्टेब्लिश हुआ था 1920 में। और एएमयू को जो कन्वर्ट किया गया था, उनको पहले इसका कॉलेज का क्या नाम था? तो कॉलेज का नाम था हमारा मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। तो दोस्तों इसी के साथ आज हमारा क्वेश्चन आंसर सेशन आज समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो कृपया करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चले फिर कल मिलते हैं MCQ के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।